Hello everyone, I welcome you all to Studyniti. तो आई होप आपने पिछले सेशंस अच्छे से कर लिए होंगे हमारी Success Series के, जिसके अंदर हम लोग 60 डेज़ का कंप्लीट फ्री कोर्स कर रहे हैं of Reasoning and Quantitative Aptitude। यहाँ पे हम लोग प्री और मेंस दोनों को ही कवर कर रहे हैं। तो आ, मेरे सेशंस का स्केड्यूल जिसके पास नहीं है वो मैं यहाँ पर डिस्प्ले कर देती हूँ ताकि आपको ये पता चल सके कि मेरे सेशंस कब कब होंगे। So this is starting from 27, शायद थोड़ा सा यहाँ से कट रहा होगा, 27 देन 28 देन 29, हर दिन पे दो वीडियोज़ हैं, तो इस टाइप में हमारी जो है सेशंस चलेंगे यहाँ पे। एंड ये फर्दर सेशंस हैं, अभी मैंने थर्टीन्थ मई तक ही रखे हैं, जो इसके आगे के सेशंस होंगे वो मैं आपको आगे अपडेट कर दूंगी। तो डेली की हमारी यहाँ पे दो क्लासेस रहती हैं, डेली की हमारी दो क्लासेस रहती हैं यहाँ पे 11 AM and 9 PM, जिसमें हम लोग आ, सारे टॉपिक्स ही कवर कर रहे हैं day wise, daily wise, prelims और मेंस के अंदर, ठीक है। तो दोनों सेशंस ही आप अटेंड की, किया कीजिए। This is the PDF course जहाँ से आप लोग क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे। इसके बारे में मैं आपको ओवरव्यू लास्ट में दे दूंगी ताकि अभी आपका टाइम वेस्ट ना हो। और सिर्फ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यहाँ पे कि आप लोग जो भी डाउट्स पूछ रहे हो, जिस भी नंबर पे जो भी हमने आपको प्रोवाइड किया है, डाउट्स पूछ रहे हो ना, उसमें आप स्पेसिफिक डाउट अपना मेंशन किया करो कि हाँ मुझे इस क्वेश्चन में ये चीज़ समझ नहीं आई। अगर आप सिर्फ क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट भेजोगे और कुछ भी नहीं लिखोगे आगे तो वो अंडरस्टैंडेबल नहीं होता, हमें नहीं पता चलता कि आपकी कौन सी क्वेरी हमने रिजॉल्व करनी है। तो डाउट आप अपना स्पेसिफिक रखो और प्लीज़ जिनसे आप डाउट पूछ रहे हो उनसे आप ये मत पूछो आपने कौन सा एग्जाम क्लियर किया है नहीं किया है, जो भी है, whatever the person, whoever the person is, he और she has cleared examinations, अभी रिसेंटली एग्जामिनेशंस क्रैक किए हैं PO as well as clerk, तो अभी आप प्लीज़ ये मत पूछिए कि कहाँ से किया है कैसे किया है, जो आपका डाउट स्पेसिफिक है वो आप उनको बता दीजिएगा, आपका doubt with in twenty four hours resolve हो जाएगा। This is a small request from my side. अब हम लोग आज करने वाले हैं ऑर्डर एंड रैंकिंग। Reasoning का टॉपिक है ऑर्डर एंड रैंकिंग, वो हम करने वाले हैं। देखना ध्यान से, order and ranking. Order and ranking से आप क्या समझते हो? ये बेसिकली आपके ज़्यादातर प्री में देखा जाता है, मेंस में बहुत कम देखने को मिलता है, मिलता भी है तो इजी सा क्वेश्चन आता है। रैंकिंग मतलब आपको कुछ बच्चों की रैंक्स सेट करनी होंगी फ्रॉम टॉप टू बॉटम या वन टू फाइव इस तरीके से, या फिर रैंक्स कैसे सेट करनी होती है, हैवी टू लाइट, कौन पर्सन हैवी है, हैवी से लेकर हमें लाइट तक चलना पड़ता है जिसका वेट लाइट है, कौन टॉल है, टॉल से लेके स्मॉलर तक चलना पड़ता है जिसकी हाइट कम है। तो इस तरीके से हमें रैंकिंग्स बिठानी पड़ती है, इसका कोई भी फॉर्मूला नहीं लगता, हमें जस्ट क्वेश्चन पढ़ के देखना होता है कि किस तरीके से सबको सेट करेंगे। जब वो क्वेश्चन आएगा तब आपको यहाँ से क्लियर होगा। अब ऑर्डर, ये बेसिकली आपके क्लासरूम के क्वेश्चंस होते हैं।
जिसमें आपको क्या बोला होता है कि आपकी क्लास में पचास बच्चे हैं। यहाँ पे ना आपके पास तीन केसेस आएंगे, तीनों केसेस मैं आपको बताती हूँ। पहला केस आपके पास आएगा जिसमें पर्सन तो सेम है, यहाँ पे हम लोग एक बार अच्छे से लिख लेते हैं। पहला केस आपके पास क्या आएगा जिसमें पर्सन तो सेम है लेकिन उसके जो रैंक्स होंगे, मतलब लेफ्ट साइड से वो कितनी सीट पे बैठता है या फिर राइट साइड पे कितनी सीट पे बैठता है। क्या बोला होगा, या तो आपके पास रो का आएगा या आपके पास कॉलम का क्वेश्चन आएगा। रो मतलब ऐसे करके बच्चे बैठे हैं क्लास में एक लीनियर रो में, या फिर ऐसे करके बैठे हैं इस तरीके से। तो ये हमारा लेफ्ट एंड होता है, ये हमारा राइट एंड होता है, ये आपको पता है। तो आप ये होता है टॉप, ये होता है बॉटम। तो आप टॉप और लेफ्ट को सेम चीज समझोगे और राइट और बॉटम को सेम चीज समझोगे, ठीक है। टॉप और लेफ्ट को सेम चीज समझोगे, राइट और बॉटम को आप सेम चीज समझोगे। उसने बोला होगा कि पर्सन हमारा सेम है लेकिन उसके रैंक्स डिफरेंट हैं। रैंक्स नहीं बोलूंगी यहाँ पे, उसकी पोजीशन डिफरेंट है क्योंकि ऑर्डर का क्वेश्चन है। उसकी पोजीशन डिफरेंट है क्लास के अंदर from right end as well as left end. Right end और लेफ्ट एंड से उसकी पोजीशन क्या है यहाँ पे डिफरेंट है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आपको बोला होगा कि एक क्लास में पचास बच्चे हैं, राम का रैंक लेफ्ट एंड से पंद्रह है, तो बताओ राइट एंड से कितना होगा। इस टाइप का क्वेश्चन आता है। राम का रैंक लेफ्ट साइड से बारह है और राइट साइड से पंद्रह है, तो बताओ क्लास में टोटल बच्चे कितने होंगे। पर्सन सेम है, रैंक्स डिफर कर रहे हैं। और क्या क्वेश्चन आएगा, एक क्लास में टोटल पचास बच्चे हैं, राम का रैंक राइट साइड से हमारे पास कितना है, बारह है, बताओ राम का, अ, लेफ्ट एंड से, अ, जो पोजीशन है वो कितनी होगी, कितनी पोजीशन पे वो बैठेगा, ठीक है। ये लेफ्ट एंड है, लेफ्ट एंड की पोजीशन है, ये राइट एंड की पोजीशन है। तो इस टाइप का क्वेश्चन आता है जिसमें पर्सन हमारे पास एक है लेकिन उसकी पोजीशंस हमारे पास डिफरेंट होती है। तो जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए, एक ही यूनिवर्सल फॉर्मूला आपको लर्न करना है। वो फॉर्मूला आपका क्या रहेगा देखना, आपका फॉर्मूला रहेगा total equals to left end की पोजीशन प्लस राइट एंड की पोजीशन Minus one, total equals to left end की पोजीशन प्लस राइट एंड की पोजीशन माइनस वन। ये किसकी आएगी? सेम पर्सन की आएगी। और ऐसे क्वेश्चन में आपको पर्सन एक ही दिया होगा, डिफरेंट पर्सन नहीं गिवन होंगे। माइनस वन हमने क्यों किया? क्योंकि एक पोजीशन हमारी ओवरलैप होगी ना, हमने बताना है कि टोटल बच्चे कितने हैं, तो उसका रैंक राइट से भी आपको दिया, लेफ्ट से भी आपको दिया है। बेसिकली उसकी पोजीशंस ओवरलैप हो रही है ना, एक तो एक हमने वो माइनस कर दिया। आपको ये यूनिवर्सल फॉर्मूला ध्यान रखना है जिसमें हमारे पास पर्सन सेम होगा, उसका राइट एंड या लेफ्ट एंड से पोजीशन हमें निकालनी होगी या टोटल बच्चे निकालने होंगे। I hope this formula is clear to all of you. ठीक है, अब मैं किस पे चलूंगी? नेक्स्ट फॉर्मूला पे चलती हूँ। सेकंड केस देखो हमारा कौन सा आएगा, जिसमें वो पूछेगा कि दो पर्सन्स बैठे हैं एक रो के अंदर, बताओ उनके बीच में कितने पर्सन्स होंगे। क्या बताना है? उन दोनों के बीच में कितने पर्सन्स बैठे हैं। अब ध्यान से देखो, यहाँ पे हमारे पास पर्सन्स भी दो होंगे, पर्सन्स क्या होंगे हमारे पास? दो होंगे, एंड जो पोजीशंस भी होंगी हमारे पास वो क्या होंगे? डिफरेंट होंगी। पर्सन्स भी दो होंगे, पोजीशंस भी डिफरेंट होंगी, ऐसा क्वेश्चन होगा। फॉर एग्जाम्पल वो बोल देगा राम का लेफ्ट एंड से इतनी पोजीशन है ट्वेंटियथ और शाम की कितनी पोजीशन है थर्टींथ, तो बताओ टोटल बच्चे हमारे पास पच्चीस हैं, आपको बताना है कि इन दोनों के बीच में कितने बच्चे बैठे हैं। ठीक है, समझ में आ गई? एक की लेफ्ट से दी है, एक की राइट से दी है और हमें उनके बिटवीन में बताने हैं। यहाँ पे दो केसेस बनते हैं हमारे पास। पहला केस हमारे पास बनता है ओवरलैपिंग का और दूसरा केस हमारे पास बनता है जिसमें ओवरलैप नहीं होगा, नॉन ओवरलैपिंग का। पहला हमारे पास बनेगा ओवरलैपिंग का, दूसरा हमारे पास बनेगा नॉन ओवरलैपिंग का। तो ओवरलैपिंग का मतलब क्या होता है कि टोटल बच्चे हमारे पास क्या हैं, ज्यादा हैं, किससे? लेफ्ट और राइट एंड के रैंक से, पोजीशन से। जो लेफ्ट एंड की पोजीशन है प्लस जो राइट एंड की पोजीशन है, मान लो ट्वेंटी थी और फिफ्टीन थी, उन दोनों का एडिशन कितना है थर्टी फाइव, और आपको टोटल बच्चे दे दे कि टोटल बच्चे फोर्टी हैं, तो आपको पता है कि forty is greater than thirty five. तो उस केस में आप फॉर्मूला क्या लगाओगे यहाँ पे, लेफ्ट एंड की पोजीशन प्लस राइट एंड की पोजीशन माइनस टोटल प्लस टू। क्या लगाओगे? लेफ्ट एंड की पोजीशन प्लस राइट एंड की पोजीशन माइनस टोटल प्लस टू। ये आप किस में लगाओगे? जिसमें, अच्छा ये तो मैंने नॉन ओवरलैपिंग का बता दिया ना, ओवरलैपिंग का केस दूसरा होता है।
देखो दूसरा केस हमारे पास क्या आएगा, जिसमें हमारे पास पर्सन्स जो होंगे वो डिफरेंट होंगे, मतलब दो पर्सन्स होंगे और उनकी जो पोजीशंस होंगी राइट एंड से और लेफ्ट एंड से वो भी डिफरेंट होंगी, मतलब एक की पोजीशन राइट से दी गई होगी, दूसरे की पोजीशन लेफ्ट से दी गई होगी। तो इस केस में हमारे पास दो केस बनते हैं। इस केस के फर्दर हमारे पास दो केस बनते हैं। पहला होता है हमारे पास ओवरलैपिंग केस और दूसरा होता है हमारे पास नॉन ओवरलैपिंग केस, जिसमें ओवरलैप नहीं हो रहा। अब ओवरलैपिंग और नॉन ओवरलैपिंग से मेरा मतलब क्या है, जैसे मान लो ये क्लास में बच्चे बैठे हैं, ठीक है, राम का रैंक यहां से ट्वेंटियथ है, श्याम का रैंक यहां से फिफ्टींथ है, टोटल बच्चे हमारे पास चालीस हैं, ठीक है, समझ में आ गई। यहाँ पे आपका जो टोटल है वो टोटल बच्चे आपके पास तीस हैं। यहाँ पे जो आपका टोटल है वो किससे कम होगा, लेफ्ट एंड की पोजीशन से प्लस राइट एंड की पोजीशन से, लेफ्ट एंड की पोजीशन से प्लस राइट एंड की पोजीशन से, दोनों का प्लस करोगे कितना होगा, थर्टी फाइव होगा। लेकिन टोटल हमारे पास बच्चे कितने हैं, थर्टी, तो ऐसे तो नहीं जा सकता ना, ये बीसवां रैंक हो गया, ये पंद्रहवां रैंक हो गया, फिर हमें इसके बीच में देखना पड़ेगा। This is the overlapping case, जिसमें टोटल बच्चे जो हैं वो किससे कम पड़ रहे हैं, लेफ्ट एंड की पोजीशन और राइट एंड की पोजीशन से। नॉन ओवरलैपिंग केस क्या होता है, ये हमारे पास तीस बच्चे हैं क्लास में, राम का रैंक लेफ्ट एंड से कितना है, पांच है, श्याम का रैंक राइट एंड से कितना है, दस है। यहाँ पे आपके पास टोटल जो है वो किससे ज्यादा होगा, लेफ्ट एंड के रैंक से, पोजीशन से प्लस राइट एंड की पोजीशन से, मतलब पांच और दस कितने हैं, पंद्रह, तो टोटल से कम है ना, तो पांच इधर रह जाएगा, पंद्रह इधर रह जाएगा, इसके बीच में जो बच्चे आएंगे ये हमें देखने होंगे। ये नॉन ओवरलैपिंग का केस होता है, ठीक है, समझ में आ गई ओवरलैप कैसे हो रहा है, नॉन ओवरलैप कैसे हो रहा है। अब दोनों के आपको क्या बता देती हूँ, फॉर्मूलाज बता देती हूँ। देखो जब भी ओवरलैपिंग का केस आएगा तो आपको हमेशा क्या करना है, इन बिटवीन बच्चे निकालने हैं। इन बिटवीन कैसे निकालोगे, लेफ्ट एंड की पोजीशन प्लस राइट एंड की position minus total plus two. Left end की पोजीशन प्लस राइट एंड की पोजीशन मतलब twenty plus fifteen minus total कितने हैं थर्टी प्लस टू, ये हमारे क्या निकल जाएंगे, जितने बच्चे इन दोनों के बीच में हैं। नॉन ओवरलैपिंग के केस में क्या बनेगा हमारे पास, आपको लिखना है टोटल माइनस लेफ्ट एंड की पोजीशन प्लस राइट एंड की position. Simple, total minus left end की पोजीशन प्लस राइट एंड की पोजीशन, ये आपके पास क्या हो जाएगा, इन बिटवीन बच्चे आ जाएंगे। और ये ध्यान रखना, ये दोनों जो पोजीशंस होंगी ये किसकी होंगी, डिफरेंट स्टूडेंट्स की होंगी। इस चैप्टर में सिर्फ सिर्फ सीधे सीधे तीन फॉर्मूलाज थे। पहला ये वाला, जब आपको टोटल बच्चे निकालने हैं या राइट या लेफ्ट हैंड से निकालना है रैंक सेम पर्सन का, उसमें आप क्या करोगे, total equals to left plus right minus one. और जब इन बिटवीन बच्चे निकालने हैं ओवरलैपिंग के केस में left plus right minus total plus two, और नॉन ओवरलैपिंग के केस में बिटवीन के बच्चे निकालने हैं तो total minus left plus right. सिर्फ तीन फॉर्मूलाज याद रख लोगे तो पूरा का पूरा चैप्टर यहाँ से क्लियर हो जाएगा। हम लोग चलेंगे क्वेश्चंस पे। पहला क्वेश्चन देखो आपके सामने है। In a class of 35 students, total हमारे पास 35 स्टूडेंट्स हैं। Ram is twentieth from the left end. Ram is twentieth from the left end का मतलब क्या हो गया, राम का रैंक लेफ्ट एंड से ट्वेंटियथ है। And Raja is twentieth from the right end. Raja twentieth है राइट एंड से। इन दोनों के बीच में बताओ कितने बच्चे हैं। टोटल आपके पास कितना है, 35। लेफ्ट और राइट का आपके पास टोटल कितना है, 40। मतलब आपको पता है टोटल आपके लेफ्ट और राइट से क्या है, कम है। मतलब ये केस कौन सा बन जाएगा, ओवरलैपिंग का केस बनेगा। कौन सा बनेगा, ओवरलैपिंग का केस बनेगा। आप लोग ऐसे ऐसे बना बना के देखोगे उसमें आपका टाइम बहुत वेस्ट होगा। बना के देख लेना, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जब सीधा आंसर निकल सकता है तो सीधा ही निकालना चाहिए। ओवरलैपिंग के केस में हम लोग इन बिटवीन स्टूडेंट्स कैसे निकालते थे, लेफ्ट का रैंक प्लस राइट का रैंक माइनस टोटल कितने हैं 35 प्लस 2, 40 में से कितने माइनस करने हैं आपको, 37। तो इनके बीच में बच्चे कितने आए, 3। इनके बीच में बच्चे कितने आए, 3। So option number C will be your final answer. I hope आपको ये वाला क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Moving on to the next question. Ballu is ranked 11 from the top. मैंने आपको बोला था टॉप को क्या लेना है, लेफ्ट लेना है। And Hema is ranked 8th from the bottom. Bottom को क्या लेना है आपको, राइट लेना है। दोनों के रैंक दे दिए लेफ्ट एंड से और राइट एंड से अलग अलग। 6 persons are between Ballu and Hema. Ballu और हेमा के बीच में 6 पर्सन्स हैं और हेमा जो है, हेमा जो है वो बल्लू के नीचे नीचे उसका क्या है, रैंक है या पोजीशन है। हमें क्या बताना है, टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स। यहाँ पे आपको पर्सन्स बिटवीन दे रखे हैं, मतलब केस कौन सा बनेगा, बिटवीन का केस बनेगा। केस कौन सा बनेगा, बिटवीन का केस बनेगा। देखो यहाँ पे उसने बोला है टोटल बच्चे हमें नहीं पता, लेफ्ट एंड मतलब टॉप, राइट एंड मतलब बॉटम। बल्लू का रैंक इलेवेंथ है और हेमा का रैंक एट्थ है, और उसने बोला है कि हेमा जो है बल्लू से नीचे वाली पोजीशन पे है। अगर जाहिर सी बात है हेमा बल्लू से नीचे वाली पोजीशन पे है तो यहाँ पे ये दोनों क्या नहीं होंगे, ओवरलैप नहीं होंगे। ओवरलैपिंग के केस में दोनों इस तरीके से जाते हैं। अगर वो बोल देता कि बल्लू से ऊपर रैंक हेमा का है, this is eighth from the bottom, तो यहाँ पे आप देखते कि बॉटम इधर जा रहा है, टॉप इधर जा रहा है, दोनों एरोस क्या हो गई, क्रॉस हो गई। This is the case of overlapping. लेकिन यहाँ पे तो हेमा का रैंक यहाँ है, बल्लू का रैंक यहाँ है, ये इधर से है, ये इधर से है, ओवरलैपिंग कहीं से नहीं हो रही, मतलब नॉन ओवरलैपिंग का केस बनेगा। देखो बिटवीन बच्चे उनके कितने हैं, छह बच्चे हैं। नॉन ओवरलैपिंग के केस में हम लोग क्या करते हैं, टोटल माइनस कौन से रैंक, लेफ्ट के मतलब टॉप के और राइट के मतलब बॉटम के। तो छह बच्चे किसके बराबर हो गए, टोटल माइनस नाइनटीन, टोटल बच्चे कितने हो गए, नाइनटीन प्लस सिक्स, पच्चीस बच्चे आपके पास कितने हो गए, टोटल हो गए इस क्लास में। Option number C will be your answer. I hope आपको ये वाला केस भी क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो ये रैंकिंग का क्वेश्चन है, यहाँ से अगर साइड से नहीं दिख रहा, this is seven, this is M and this is person, एकदम साइड वाला जो आपको आई गेस यहाँ से कट रहा होगा, ये सेवन है, ये एम है, ये पर्सन है। रैंकिंग का क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। सेवन पर्सन हैं, उनकी डिफरेंट हाइट्स है, मतलब कोई बड़ा है कोई छोटा है। एम जो है क्यू से टॉलर है। जब भी रैंकिंग का क्वेश्चन आए ना तो हमेशा जो बड़ी चीज हो, जो बड़ी चीज हो उसको आपको ऊपर लगाना है, जो छोटी चीज हो उसको आपको नीचे लगाना है। मतलब चाहे वेट आ जाए, चाहे हाइट आ जाए, चाहे रैंक आ जाए, आपको हमेशा जिसका बड़ा रैंक है, मतलब first number is the top most rank, top वाले को ऊपर लगाना है और बॉटम वाले को नीचे लगाना है, जिसका सबसे निचला रैंक है, हमेशा ऐसे करना है। M is taller than Q, मेरे को पता है एम जो है क्यू से टॉलर है, तो एम बड़ा हो गया क्यू से, ये हमें एक लाइन में लेके चलना है। यहाँ पे हम आएगा, हाँ, यहाँ पे हमारे आएगा टॉल, यहाँ पे आएगा हमारे short. Q is taller than S, Q जो है एस से टॉलर है, मतलब एस इससे नीचे हो गया। M is shorter than N, M जो है एन से शॉर्टर है, मतलब एन तो लंबा हो गया ना एम से, तो एम के ऊपर किसको बिठा दो, एन को बिठा दो। Number of person between R and O is same as between Q and P. जितने आर और ओ के बीच में पर्सन है उतने ही क्यू और पी के बीच में है, इसको बाद में करेंगे। N is not the tallest person, N tallest person नहीं है, मतलब एन के ऊपर डेफिनेटली कोई ना कोई आएगा ही आएगा।
तो यहाँ पे एम लिख देते हैं, यहाँ पे एन लिख देते हैं, यहाँ पे डेफिनेटली कोई एक पर्सन तो आने ही वाला है, दो भी आ सकते हैं। P is shorter than S, P जो है एस से शॉर्टर है, मतलब एस के नीचे आएगी। O is taller than Q but shorter than S, uh, N. O जो है क्यू से तो टॉलर है लेकिन एन से शॉर्टर है। ओ क्यू से तो टॉलर है लेकिन एन से शॉर्टर है, मतलब एन और क्यू के बीच में आएगा। एन और क्यू के बीच में मतलब कहीं पे भी आ सकता है, एम के ऊपर भी आ सकता है, एम के नीचे भी आ सकता है, ये हमें नहीं पता। लेकिन यहाँ उसने साफ-साफ बोला कि आर और ओ के बीच में जितने पर्सन हैं उतने ही क्यू और पी के बीच में हैं। ध्यान से देखना, पर्सन कितने हैं, सेवन हैं, one two three four five, पांच पर्सन ऑलरेडी आ चुके हैं, सिर्फ दो की स्पेस खाली है, सिर्फ दो की स्पेस खाली है। और हमें पता है एन के ऊपर डेफिनेटली एक पर्सन तो आएगा ही आएगा, समझ आ रही है, एन के ऊपर एक पर्सन आएगा ही आएगा। हमारे पास पर्सन कौन कौन से बच रहे हैं यहाँ पे, एक तो ओ बच रहा है हमारे पास, एक आर बच रहा है, बाकी सारे के सारे आ चुके हैं ना, देख लो एन एम एन आ चुका है, पी भी आ चुका है, क्यू भी आ चुका है, एस भी आ चुका है। बचे कौन कौन से, ओ और आर। लेकिन हमने यहाँ देखा कि ओ की पोजीशन या तो एम के नीचे है या एम के ऊपर है, मतलब डेफिनेटली इस पोजीशन पे कौन आने वाला है, आर, क्योंकि एन टॉलेस्ट नहीं था। अब ओ की पोजीशन देख लो, आर और ओ के बीच में जितने पर्सन हैं उतने ही क्यू और पी के बीच में हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो, ओ के दोनों केसेस ले लेते हैं। अगर मैं ओ को यहां रख दूं, आर और ओ के बीच में एक पर्सन है, क्यू और पी के बीच में भी एक पर्सन है, तो ये केस हमारा सेटिस्फाई हो रहा है। अगर मैं दूसरा केस लेके देखूं ओ का, यहां पे मैं ओ रख दूं, आर और ओ के बीच में दो पर्सन है, क्यू और पी के बीच में एक पर्सन है, मतलब ये केस पॉसिबल नहीं है। दैट मीन्स पहले वाला केस हमारे पास क्या बन रहा था, सही बन रहा था। तो ओ को हम कहाँ ले लेंगे, ओ को हम कहाँ ले लेंगे, यहाँ पे ले लेंगे, ठीक है। तो ये हमारी अरेंजमेंट बन गई जिसमें आर सबसे टॉलेस्ट है और पी सबसे शॉर्टेस्ट है। अब हम लोग इसके फर्दर क्वेश्चंस देखते हैं। देखो, Who among the following person is the third tallest? Third tallest मतलब टॉप से तीसरा रैंक देखना है। ये टॉलेस्ट है, ये सेकंड टॉलेस्ट है, ये थर्ड टॉलेस्ट है। थर्ड टॉलेस्ट हमारे पास कौन है? ओ है। ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर बन जाएगा। दिख रहा होगा आपको, शायद कट नहीं रहा होगा ये। If N's height is 180 centimetre और एम की हाइट 170 सेंटीमीटर है, देखो एन की हाइट उसने कितनी बोली है हमें? 180, और एम की हाइट कितनी बोली है? 170। तो उसने क्या पूछा है हमें? What is the possible height of O? O की पॉसिबल हाइट कितनी होनी चाहिए? अब ओ तो इन दोनों के बीच में लाई कर रहा है, मतलब उसकी हाइट डेफिनेटली 170 और 180 के बीच की होगी। अगर 170 और 180 के बीच का निकालना, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, कौन सा आएगा? ये 170 और 180 के बीच में ऑप्शन लाई कर रहा है, मतलब ये, एक मिनट मेरा माइक थोड़ा स्लिप हो रहा है, हाँ, मतलब ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। Which of the following combination is true? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है? R is the second tallest person, ये टॉलेस्ट है, ये सेकेंड टॉलेस्ट है, आर तो टॉलेस्ट है, सेकेंड टॉलेस्ट तो नहीं है, मतलब ये गलत हो गया। Q is shorter than P, Q जो है पी से छोटा है, क्यू देखो पी से तो टॉल है, छोटा तो नहीं है, ये भी गलत हो गया। Number of person shorter than M, M से नीचे जितने लोग हैं उतने ही एम से ऊपर हैं, देख लो एम से नीचे कितने हैं 1 2 3, एम से ऊपर कितने हैं 1 2 3, मतलब ऊपर भी उतने हैं नीचे भी उतने हैं, तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, बाकी गलत ही होंगे क्योंकि एक सही निकल गया। आगे देखो, इन अ क्लास, एक minute, in a class Ramu is twenty third rank from the top, top मतलब left, and Ramesh is nineteenth rank from the bottom, bottom मतलब राइट। रामू का रैंक ट्वेंटी थर्ड है और रमेश का रैंक नाइनटीन्थ है, दोनों डिफरेंट पर्सन्स हैं। 8 persons are rank between Ramu and Ramesh, between वाला केस बन रहा है हमें क्या बता, and Ramesh who ranked below Ramu, Ramesh के बारे में बात की गई है जो कि रामू से नीचे है। देखो ये क्लास में लोग हैं हमारे पास, ये टॉप हो गया मतलब लेफ्ट हो गया, ये बॉटम हो गया। रामू का रैंक ट्वेंटी थर्ड है टॉप से और रमेश का रैंक कितना है, नाइनटीन्थ है बॉटम से, और उसने बोला है रमेश का रैंक रामू से बिलो है, मतलब इसके नीचे है, ये इधर से आ रहा है, ये इधर से आ रहा है, अगर ऐसे भी आ रहा है, ये ट्वेंटी थर्ड है, ये नाइनटीन है और ये इसके नीचे है, तो क्या आप बताओ ओवरलैपिंग का केस यहाँ पे बन रहा है? नहीं बन रहा, क्योंकि इसका रैंक यहाँ आके खत्म हो गया, इसका रैंक यहाँ पे आके खत्म हो गया, नॉन ओवरलैपिंग का केस बनेगा। हमें टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकालने हैं। नॉन ओवरलैपिंग के केस में आप लोग हमेशा क्या करते हो, इन बिटवीन कितने लोग हैं, वो किसके बराबर हो जाएंगे? टोटल माइनस लेफ्ट का प्लस राइट की पोजीशन। इन बिटवीन कितने लोग हैं? आठ लोग हैं। किसके बराबर हो जाएंगे? टोटल माइनस लेफ्ट से कितना रैंक है? ट्वेंटी थ्री और राइट से कितना रैंक है? नाइनटीन। तो टोटल माइनस कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा ट्वेल्व और थर्टी, फोर्टी टू हो जाएगा, ये हो जाएगा एट। तो टोटल हमारे पास कितना आ जाएगा? Forty two plus eight, fifty students हैं जो टोटल हैं इस क्लास में। और केस किसका बन रहा है? नॉन ओवरलैपिंग का। आई होप आपको ये वाला क्वेश्चन अच्छे से क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। There are twenty eight students who have written an examination. अट्ठाईस बच्चे हैं जिन्होंने एक एग्जामिनेशन लिखा है। Rank of Sonakshi is twenty six from the bottom. Bottom मतलब राइट। सोनाक्षी का रैंक, ये सोनाक्षी का रैंक ट्वेंटी सिक्स है राइट एंड से, इधर से, ये लेफ्ट है, बॉटम मतलब right. Rank of Ayushi is fifteenth from the top. Ayushi का रैंक फिफ्टींथ है टॉप से मतलब लेफ्ट से। Rank of Jayashree is sixth from the bottom. Bottom से सिक्स्थ है मतलब इस साइड आएगा, ये ट्वेंटी सिक्स है तो सिक्स इधर आएगा ना बॉटम से। ये किसका है? जयश्री का है। Rank of Priya is exactly between Ayushi and Jayashree. Ayushi और जयश्री के बीच में, मतलब इन दोनों के बीच में एग्जैक्टली बीच में किसका रैंक है हमारे पास? प्रिया का। ठीक है। Rank of Gudiya is seven places above Ayushi's rank. Gudiya का रैंक कहाँ है? वेट अ सेकेंड, गुड़िया का रैंक कहाँ है? सेवन प्लेसेस अबव आयुषीज, मतलब आयुषी से सात प्लेसेस ऊपर। ऊपर मतलब one two three four five six seven, गिन लो, ये फिफ्टीन है, fourteen, thirteen, twelve, eleven, ten, nine, eight. तो एट्थ किसका रैंक आ गया हमारे पास? गुड़िया का। समझ में आ गया? सेवन प्लेसेस ऊपर है मतलब इधर से होगा, ये लेफ्ट एंड से इसका एट्थ रैंक होगा। ठीक है, अब ये हमारे पास सिनारियो है, हम इसके फर्दर क्वेश्चंस देखेंगे, उस हिसाब से हम लोग अपने आंसर्स निकालेंगे। What is the rank of Sonakshi from top? Sonakshi का रैंक बताना है टॉप से। देखो सोनाक्षी का रैंक हमारे पास बॉटम से कितना है? छब्बीस, और टोटल बच्चे हमारे पास कितने हैं? अट्ठाईस। सबसे पहला वाला केस, अट्ठाईस बच्चे हैं इक्वल्स टू लेफ्ट का रैंक प्लस राइट का रैंक माइनस वन, यही आएगा। तो लेफ्ट से इसका रैंक कितना आ जाएगा? ये ट्वेंटी फाइव हो गया, तो twenty eight minus twenty five is third. तो उसका टॉप से रैंक क्या आ गया? थर्ड। सबसे पहला वाला केस लगेगा। What is the rank of Priya from bottom? Priya का रैंक बताना है बॉटम से। अब देखो यहाँ पे मेरे को आयुषी का रैंक पता है, कितना फिफ्टींथ है टॉप से, और जयश्री का रैंक पता है सिक्स्थ है बॉटम से, प्रिया इनके जस्ट बीच में है, प्रिया इनके जस्ट बीच में है। क्या मैं बिटवीन लोग निकाल के प्रिया का रैंक निकाल सकती हूँ? मेरे को पता है बिटवीन निकालने के लिए ये ओवरलैपिंग का केस नहीं बन रहा, क्योंकि ये सिक्स्थ है, ये फिफ्टींथ है, तो फिफ्टीन प्लस सिक्स हमारे पास कितना होता है इक्कीस, और टोटल बच्चे हमारे पास अट्ठाईस है, मतलब टोटल बड़ा है, नॉन ओवरलैपिंग का केस बनेगा। बिटवीन बच्चे कितने होते हैं, total minus left plus right, left plus right हमारे पास कितना होता है इक्कीस, मतलब इन दोनों के बीच में सात बच्चे हैं, सात बच्चे हैं और प्रिया का मिडल है, मतलब आप तीन इधर से छोड़ोगे, तीन इधर से छोड़ोगे, जो बीच वाला होगा वो प्रिया का रैंक होगा। तीन इधर से छोड़े, तीन इधर से छोड़े, छह बच्चे हो गए, एक रैंक प्रिया का, टोटल सेवन बच्चे हमारे पास यहाँ पे हो गए। मतलब क्या हुआ इसका, यहाँ पे ध्यान से देखना, इन दोनों के बीच में कितने बच्चे हैं, सात बच्चे हैं, तीन आप इधर से छोड़ दो, ये प्रिया है, फिर तीन आप इधर से छोड़ दो, मैं बोलती हूँ तीन मैंने इधर से छोड़ दिए, ये प्रिया है, फिर तीन के बाद जयश्री आ जाएगी। तो उसने क्या पूछा है, प्रिया का रैंक बॉटम से पूछा है, तो अगर मुझे बॉटम से बोलना तो मैं तीन इधर से भी तो बना सकती हूँ, तो वन टू थ्री छोड़े, और यहाँ पे किसका रैंक आ जाएगा, प्रिया का रैंक आ जाएगा। किसका रैंक आ जाएगा, प्रिया का रैंक आ जाएगा। तो ये सिक्स्थ था, seventh, eighth, ninth and tenth. Tenth rank हमारा किसका हो जाएगा, प्रिया का बॉटम से। टॉप से पूछता तो हम इधर इस साइड से चलते, बॉटम से पूछा तो हम लोग इस साइड से चलेंगे। तो प्रिया का रैंक हमारे पास कितना हो जाएगा, tenth rank, option number C is the answer. What is the rank of Ayushi from the bottom? Ayushi का रैंक पूछा है बॉटम से, ध्यान से देखो, टॉप से हमें पता है पंद्रह है, टोटल बच्चे हमें पता है अट्ठाईस है, बॉटम से निकाल सकते हो। तो यहाँ पे आप हमेशा क्या लेते हो, टोटल बच्चे बराबर left plus right minus one, सबसे पहला वाला केस। लेफ्ट से कितना है पंद्रह, माइनस वन चौदह हो गया, इक्वल्स टू अट्ठाईस। तो राइट से इसका रैंक कितना हो गया, अट्ठाईस माइनस चौदह इज चौदह। राइट से इसका रैंक कितना हो गया, fourteenth, option number B will be your answer. Next पे चलते हैं। देखो there are forty eight players and they have different ranks, different ranks है उनके। Rank of B is thirteenth from the top, top का मतलब left, and rank of E is twenty one from the bottom, bottom का मतलब राइट। तो यहाँ पे बना लेते हैं, ये हमारा लेफ्ट हो जाएगा, ये हमारा राइट हो जाएगा, मतलब टॉप और बॉटम हो जाएगा। तो बी का रैंक कितना है, थर्टींथ फ्रॉम द टॉप, और ई का रैंक कितना है, ट्वेंटी फर्स्ट, ई का रैंक कितना है, ट्वेंटी फर्स्ट फ्रॉम द बॉटम। आगे देखो, सी का rank exactly between A and D है, ए अभी नहीं आया। ए का रैंक फाइव प्लेसेस बिलो बी है, बी से पांच प्लेसेस नीचे है, मतलब वन टू थ्री फोर फाइव, ये किसका रैंक हो जाएगा, ए का। दैट मीन्स थर्टीन के बाद फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, 14, 15, 16, 17, 18th rank हो जाएगा ए का टॉप से। F is rank thirtieth from the top, F का रैंक थर्टीएथ है टॉप से। देखो क्वेश्चंस करते हैं, क्वेश्चन से हमें क्लैरिटी मिलेगी। सी का रैंक बताना है टॉप से, सी का रैंक टॉप से, और हमें पता था सी किसके एग्जैक्टली बिटवीन है, ए और ई के। ये लेफ्ट एंड से रैंक है, ये राइट एंड से है। हम लोग अगर इसके बीच में निकाल लेंगे कितने बच्चे हैं तो सी का रैंक निकल जाएगा। बिटवीन का मतलब क्या है, देखो टोटल बच्चे हमारे पास 48 हैं, बड़ा या छोटा निकालना है। लेफ्ट और राइट का टोटल कितना है, 18 प्लस 21 दैट इज 39। टोटल बड़ा है लेफ्ट और राइट से, मतलब केस कौन सा बनेगा, नॉन ओवरलैपिंग का। नॉन ओवरलैपिंग के केस में आप लोग इन बिटवीन बच्चे कैसे निकालते हो, टोटल माइनस लेफ्ट का रैंक प्लस राइट का रैंक, कितना हो जाएगा 9। 9 बच्चे आएँगे ए और ई के बीच में, ठीक है। हमें सी का रैंक पूछा है टॉप से, टॉप से पूछा तो मैं ए वाली साइड से ही चलूंगी क्योंकि लेफ्ट साइड से मतलब टॉप से पूछा है। 9 बच्चे हैं और मिडल का निकालना है, टोटल 9 है, इक्वल पार्ट्स, पार्ट्स में डिवाइड करोगे तो 4 इधर आएंगे, 4 इधर आएंगे और एक बेचारा बीच में रह जाएगा। 4 और 4 तो इक्वल डिवाइड हो गए, एक बीच में रह गया और वो एक कौन है, सी है, मतलब सी के 4 लोग इधर आएंगे और 4 लोग इधर आएंगे। यहां से बोलो तो 1 2 3 4 आ गए, ये वाला रैंक किसका हो जाएगा, सी का। 18 के बाद 19, 20, 21, 22 एंड 23, तो twenty third from the top. How many players are rank between F and E, F और ई के बीच में कितने हैं, देखो एफ का रैंक टॉप से कितना है 30, लेफ्ट से 30 है, और ई का बॉटम से कितना है 21। लेफ्ट और राइट का टोटल कितना हो गया 51, और टोटल बच्चे कितने हैं 48। लेफ्ट और राइट का टोटल, टोटल स्टूडेंट्स को क्या कर रहा है, एक्सीड कर रहा है, मतलब this is the case of overlapping, this is the case of overlapping. Overlapping के केस में बिटवीन के बच्चे कैसे निकालते हो, लेफ्ट प्लस राइट का टोटल माइनस टोटल बच्चे प्लस 2, कितना आ गया 1। तो इनके बीच में कितने बच्चे हैं, एक बच्चा है। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे, स्टार्टिंग से मैंने आपको सिर्फ 3 फॉर्मूलाज बताए थे ऑर्डर एंड रैंकिंग के, वो तीनों फॉर्मूलाज पे पूरा का पूरा चैप्टर घूम रहा है। तो अगर तीनों आपने फॉर्मूलाज अच्छे से कर लिए तो सारे क्वेश्चन सॉल्व होते चले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In a class there are 50 students जिनका डिफरेंट रैंक है एग्जामिनेशन में and no one is absent, कोई भी एब्सेंट नहीं है। 14 स्टूडेंट्स फेल हो जाते हैं, गए, डूब गए। तो देखो ये एक रो है, 50 बच्चे हैं इस क्लास में, 50 बच्चे हैं, 14 बच्चे फेल हो गए, मतलब उनका रैंक बॉटम से कितना आया है, सारे के सारे जो फेल हुए हैं उनको बॉटम में लगाते हैं ना हम लोग, टॉप मतलब रैंक 1, बॉटम मतलब जो एकदम लास्ट आया है। तो मतलब ये जो 14 बच्चे हैं ये क्या हो गए, फेल हो गए। X is ranked eighteenth from the bottom, X का रैंक एटीन्थ है बॉटम से, Y is ranked seventeenth from the top, ये हमारा टॉप आ गया। Y का रैंक कितना है, सतारवां कहाँ से है, टॉप से है। Z is ranked two places above V। अब यहाँ पे कई बच्चों को प्रॉब्लम थी, मतलब मेरे को कमेंट्स मिल रहे थे कि मैम आप Z को Z क्यों बोलते हो, तो अगर इसकी प्रोनाउंसिएशन पे जाए तो Z को हम लोग Z H I मतलब Z प्रोनाउंस करते हैं, तो मेरे को यही आदत पड़ी हुई है। तो आप Z और G को कंफ्यूज मत किया करो, क्योंकि G की प्रोनाउंसिएशन इज G एंड इसके इज Z, दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। तो मेरे साथ आप इसमें कोप अप थोड़ा सा कर लेना। Z is ranked two ranks above V, V से दो रैंक्स ऊपर है, and V is ranked three places below X। Three places below X का मतलब X से निचले थर्ड प्लेस पे, उसने बोला थ्री प्लेसेस बिलो मतलब थर्ड रैंक पे लगा देंगे। अगर वो बोलता at a gap of three places below X, at a gap का मतलब तीन लोग छोड़ के चौथे पे हम लोग वी को लगाते हैं, बट यहाँ कौन सा केस बन रहा है, वन टू थ्री, ये कौन आ जाएगा वी। तो एटीन के बाद नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, बॉटम से ट्वेंटी वन रैंक किसका आ गया, बॉटम से ट्वेंटी वन नहीं आया। अगर इधर जाएँगे तो एटीन नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, और अगर बॉटम से देखेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, अलग रैंक आएगा, क्योंकि इसका फोर्टीन्थ है और इसका क्या है ट्वेंटी फर्स्ट। तो ज्यादा समझदारी इसी में ही है कि हम लोग इसको उल्टा ही लेके चलें, अदरवाइज हम लोग कंफ्यूज हो जाएँगे। देखो इंक्रीज नहीं कर सकते ना उसके रैंक को, क्योंकि हम लोग बॉटम साइड से आ रहे हैं। बॉटम साइड से आ रहे हैं मतलब हमें इधर से इंक्रीज करना है, इधर से तो डिक्रीज करना पड़ेगा ना। इसका रैंक एटीन है और चौदह बच्चे यहाँ पे ऑलरेडी फेल हो चुके हैं, तो मतलब इसके बीच में कितने बच्चे हैं, एक्स के बीच में और जो फेल हुए बच्चे हैं उनके बीच में चार लोग ही आए ना, बॉटम से अगर मैं देखूँ। और उसने क्या बोला है, दो प्लेसेस छोड़ के ये तीसरा रैंक किसका है, वी का है, मतलब वी का बॉटम से रैंक कितना हो गया, ये फोर्टीन हो गया, ये फिफ्टीन हो गया, ये कितना हो गया, sixteenth rank from the bottom, क्योंकि हम लोग इधर से क्या करते हैं, प्लस करते हैं, इधर से अगर बॉटम के रैंक्स को उल्टा लेके जाएँगे तो माइनस करना पड़ेगा। आगे देखो सिक्सटीन्थ हुआ क्या, एटीन्थ इसका हो गया, चार बच्चे हैं ना इसके बीच में, चौदह बच्चे तो फेल हो गए, उसके बाद फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन एटीन, चार नहीं है तीन बच्चे हैं, ओवरलैप हो गया ना एक, इस तीन बच्चे हैं इसके बीच में। वेट अ सेकेंड, एटीन और फोर्टीन के बीच में एक दो तीन बच्चे हो गए, क्योंकि इधर से काउंट करेंगे तो फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन एंड एटीन। उसने बोला वी का रैंक वन टू थर्ड है कहाँ से, बॉटम से, मतलब वी का रैंक कितना हो गया, यहाँ से काउंट कर लो, फोर्टीन के बाद क्या आता है फिफ्टींथ, तो फिफ्टींथ फ्रॉम द बॉटम आ गया।
आगे देखो, how many persons are rank between V and X. V और एक्स के बीच में कितने पर्सन्स थे? दो लोग हैं, तो दो लोग आपका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। How many persons are rank below Z, Z के नीचे कितने हैं? उसने बोला था Z का रैंक टू अबव वी है, वी का फिफ्टींथ है तो सिक्सटींथ और सेवनटींथ। Z का बॉटम से रैंक कितना हो जाएगा? सेवनटींथ। अगर बॉटम से उसका सेवनटींथ है तो उसके नीचे कितने बच्चे आए? सेवनटींथ उसका है, उसके नीचे कितने बच्चे आए? सोलह बच्चे आए। तो कितना हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। यहां से भी देखोगे तो यहां से आपको काउंट करने हैं कि कितने बच्चे हैं, इस पर्सन से लेके एंड तक आपके पास आएंगे सोलह बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। This is probably the last question. In a class Ramu is ranked twenty third from the top and Ramesh is ranked nineteenth from the bottom. ये क्वेश्चन शायद ऑलरेडी हो चुका है, है ना? ये रामू और रमेश वाला क्वेश्चन हमने कर लिया ना, ये वाला, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुका है। This is the repeated question, this question was your last question, ये वाला। यहाँ पे हम लोगों ने, अच्छा इसके बाद एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है इसके बाद, रुको, हाँ रैंकिंग का क्वेश्चन है, थोड़ा सा लंबा था, मुझे याद आ गया, क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किया है। तो ये रिपीटेटिव क्वेश्चन है, इसको छोड़ देना। ये क्वेश्चन का एक बार स्क्रीनशॉट ले लो हिंदी वाले, क्योंकि हम लोग क्वेश्चन इंग्लिश में सॉल्व करेंगे। ओके, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब इसको करना शुरू करते हैं। सात लोग हैं हमारे पास जिनको एग्जाम में डिफरेंट मार्क्स मिले और एग्जामिनेशन कितने नंबर का है? पाँच सौ नंबर का। डिफरेंट रैंक्स मिले अकॉर्डिंग टू देयर मार्क्स। कोई भी दो पर्सन्स को सेम रैंक और सेम मार्क्स नहीं आए, ठीक है, समझ में आ गई। मतलब यहाँ पे हमारे पास रैंक्स कौन कौन से आ जाएंगे? First, second, third, fourth, fifth, sixth and seventh. ये हमारे पास रैंक्स हैं। जिसको रैंक वन मिला है उसके पाँच सौ नंबर पूरे हैं, लेकिन रेस्ट ऑल को डिफरेंट मार्क्स मिले हैं less than five hundred marks in the exam. पहले रैंक वाले को पाँच सौ नंबर मिल गए और बाकियों को पाँच सौ से क्या मिल रहे हैं? कम मार्क्स मिल रहे हैं। आर को हंड्रेड मार्क्स किससे ज्यादा मिले हैं? वी से। आर के नंबर ज्यादा हैं, वी से कितने number? Hundred number. Both P and Q got less marks than S. S से नीचे रैंक किसका आ जाएगा? पी और क्यू का, क्योंकि दोनों के ही नंबर एस से कम है। One of the students got four hundred marks, किसी एक को चार सौ नंबर भी मिले हैं। The one who got second rank got only fifty marks less than the maximum marks. जिसको सेकंड रैंक मिला है उसके मैक्सिमम मार्क्स मतलब पाँच सौ नंबर से सिर्फ पचास कम है, मतलब सेकंड रैंक वाले के मार्क्स कितने आ गए? फोर फिफ्टी आ गए। R got less marks than U. R के नंबर और किससे कम है? यू से कम है। Difference between the marks obtained by R and S is twenty five.
आर और एस के मार्क्स का डिफरेंस कितना है? 25। हमें नहीं पता कि आर के मार्क्स ज्यादा है या एस के मार्क्स ज्यादा है। Nobody got marks less than 250, 250 से कम किसी को नहीं मिले, 250 हो सकते हैं। The difference between the marks obtained by R and V is same as the difference between the marks obtained by U and P. मतलब आर और वी के मार्क्स का डिफरेंस यू और पी के मार्क्स के डिफरेंस के क्या है, बराबर है। मतलब अगर आर और वी के मार्क्स कितने हैं, 100 का डिफरेंस है, तो यू और पी के बीच में भी कितने का डिफरेंस होगा, 100 का डिफरेंस होगा। समझ में आ गई इतनी बात? ठीक है, ओके। अब आगे देखो, डिफरेंस, डिफरेंस नहीं, U got less marks than T, U को टी से भी कम नंबर मिले हैं तो टी इसके ऊपर आ जाएगा। The difference between the sum of the marks obtained by P and S, P और एस के जो टोटल नंबर है उसका डिफरेंस किससे निकालना है, टी और यू से। टी और एस के जो टोटल नंबर है उसका डिफरेंस किससे निकालना है, टी और यू से। डिफरेंस कितना है, 225 है। Clear? Q got 50 marks less than V, V से कम मार्क्स मिले क्यू को, और कितने कम मिले, 50 कम मिले। आगे देखो, none of the person got 425 marks, 425 marks किसी को भी नहीं मिले हैं यहाँ पे। देखो अगर मैं रैंकिंग को देखना चाहूँ तो मेरे पास रैंकिंग कुछ इस तरीके से है, यहाँ पे साइड में बनाते हैं इसको। मेरे पास है टी के नीचे यू, यू के नीचे आर, आर के नीचे वी और वी के नीचे क्यू। और हमें पता है एस का रैंक पी और क्यू से क्या है, ज़्यादा है, तो मतलब हमें ये नहीं पता कि एस कहाँ पे आएगा, लेकिन उसका रैंक पी और क्यू से ज़्यादा है। दैट मीन्स डेफिनेटली क्यू के कहीं ऊपर कौन आएगा, एस आएगा, क्यू के कहीं ऊपर एस आ जाएगा। और कोई इन्फॉर्मेशन हमें मिल नहीं रही जिससे हम लोग इसके रैंकिंग का पता लगा सके। तो यहाँ पे ध्यान देना, 1 2 3 4 5, 5 लोग हमारे पास ऑलरेडी आ चुके हैं, सिर्फ हमें एस और किसकी एडजस्टमेंट करनी है, पी की। एस और पी की एडजस्टमेंट करेंगे तो हमारा यहाँ पे सब क्लियर हो जाएगा। देखो अगर मैं मानूं कि एस का रैंक एकदम टॉप मोस्ट रैंक है, हमें मानना पड़ेगा ना, हमें पता नहीं कि एस का रैंक है कितना। अगर मान लो एस का रैंक एकदम टॉप मोस्ट रैंक है, मान लिया, तो एस के रिलेटेड इंफॉर्मेशन क्या थी कि आर और एस के रैंक का डिफरेंस कितना हो जाएगा, 25। एस का रैंक अगर कितना होगा 500, तो 25 का डिफरेंस मतलब 475, 475 एग्जिस्ट नहीं कर रहा, मतलब एस का रैंक टॉप मोस्ट नहीं होगा। अब मैं बोलती हूँ एस का रैंक टी के नीचे है, मतलब सेकंड रैंक है। तो यहाँ पे उसने बोला है आर और एस के रैंक का डिफरेंस कितना है, 25, चार, साढ़े चार सौ से 25 का डिफरेंस लोगे कितना होगा, 425। 425 किसी का रैंक नहीं हो सकता, मतलब एस का रैंक हमारे पास सेकंड भी नहीं आने वाला। ठीक है, अब एस का रैंक कितना लेंगे, थर्ड लेंगे।
एस का रैंक हम ले लेते हैं थर्ड, ठीक है। आर का रैंक हमें नहीं पता, कोई बात नहीं। और पी जो है, पी का रैंक इससे नीचे है। मैं मान रही हूं टी और यू दोनों के रैंक क्या है, ऊपर है, क्योंकि इससे ऊपर एस का रैंक नहीं आ सकता और पी का तो डेफिनेटली नीचे है, मतलब इन दोनों की प्लेसेस क्या हो गई, फिक्स हो गई। क्लियर? मैं बोलती हूँ एस मैंने यहां लिया, आर वी और क्यू मुझे नहीं पता कहाँ लेना है। अब देखो यहां पे मेरे को पता है आर और वी के रैंक का डिफरेंस कितना है, सौ है, और यू और पी के रैंक का डिफरेंस भी कितना है, सौ है। मतलब पी कहीं पे भी आ सकता है, पी के हमारे, पी के बारे में हमें इंफॉर्मेशन नहीं है, और एस का रैंक चार सौ पच्चीस तो डेफिनेटली नहीं आएगा, ये भी क्लियर है। आगे देखो यहाँ पे आ, हमारे पास ये हो गया, और पी और एस प्लस टी और यू का डिफरेंस कितना है, दो सौ पच्चीस। मेरे को पता है टी और यू का टोटल कितना है, नाइन फिफ्टी, और इन दोनों का डिफरेंस कितना है, दो सौ पच्चीस। ये नाइन फिफ्टी है, इन दोनों का रैंक कम है, मतलब दोनों के रैंक का टोटल कितना हो जाएगा, साढ़े नौ सौ माइनस दो सौ पच्चीस, दैट मीन्स पाँच दो छः नहीं सात, मतलब पी और एस के रैंक का एडिशन कितना हो जाएगा, सेवन ट्वेंटी फाइव। क्या आपको इतना क्लियर है? एक बार इसको देख लो कि समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। ओके, अब उसने बोला था एस का रैंक दो, चार सौ पच्चीस नहीं हो सकता और हमने लिया थर्ड रैंक पे, और यहां पे भी बोला गया था एक किसी का रैंक कितना है, चार सौ है। चार सौ मैं मान लेती हूँ एस का रैंक चार सौ है। अगर एस का रैंक चार सौ आ गया तो पी का कितना आ जाएगा, थ्री ट्वेंटी फाइव। पी का कितना आ जाएगा, थ्री ट्वेंटी फाइव। ओके, आर और एस का डिफरेंस कितना है, पच्चीस। इधर से पच्चीस का डिफरेंस लेंगे तो कितना आएगा, थ्री सेवेंटी फाइव। आर को हम यहां लगा सकते हैं, हो गया। अब हमारे पास कौन बचा, वी, क्यू और पी, जिसमें हमें पता है पी का रैंक कितना है, तीन सौ पच्चीस। आर और वी का डिफरेंस कितना है, सौ। आर का रैंक अगर थ्री सेवेंटी फाइव है तो वी का कितना हो जाएगा, टू सेवेंटी फाइव। पी से नीचे है, ठीक है, पी से नीचे कौन आ जाएगा, वी, वी से नीचे कौन आ जाएगा, क्यू। इस अरेंजमेंट के हिसाब से ये देख लो, क्लियर, समझ में आ गई। अब यहां पे अगर मैं आर से नीचे किसको लगाऊं, पी को, पी से नीचे वी को, वी से नीचे क्यू को, पी वी क्यू। तो मेरे को पता है आर और वी के रैंक का डिफरेंस कितना था, सौ, पी का रैंक कितना है, तीन सौ पच्चीस, और यहां पे हमें पता था, एक मिनट, यू और पी के बीच का हो गया, वी और क्यू के बीच का रैंक का डिफरेंस कितना है, पचास, नंबरों का डिफरेंस कितना है, पचास। तो अगर इसमें पचास का डिफरेंस डालूंगी तो मेरे पास कितना आएगा, अगर मैं इसमें वी और क्यू में पचास का डिफरेंस डालूंगी तो मेरे पास कितना आ जाएगा, ये दो सौ पच्चीस।
मेरे पास कितना आ जाएगा ये 225। और यहाँ पे आपको पता है किसी का भी जो मार्क्स है 250 से कम नहीं होने चाहिए थे, यहाँ लिखा हुआ था ना, ये रहा, किसी के भी मार्क्स जो है वो 250 से कम नहीं है, मतलब एस को हम लोग थर्ड रैंक पे नहीं ले सकते, ये केस कैंसिल आउट हो जाएगा। अब एस को मैं एक और निचले रैंक पे लेके देखती हूँ, ठीक है, ये क्लियर हो गया, इसको भी कर देते हैं, उस पे देखते हैं। अगर एस का रैंक मैं आर के नीचे लेती हूँ यहाँ पे, ठीक है, और हमें पता है एस के नीचे आएगा पी, मतलब आर का रैंक भी फिक्स हो गया यहाँ पे। उसने बोला था one of the students got 400, मैं एज्यूम करके देख लेती हूँ कि आर को 400 मिले हैं, for being on a safer side. R और वी के रैंक का डिफरेंस कितना है 100, मतलब वी, वी के मार्क्स का, वी के मार्क्स कितने हो जाएँगे 300। टी और यू के मार्क्स कितने थे 950, और पी और एस के हमने टोटल कितने निकाले थे 725, मतलब पी का टोटल और एस का टोटल निकलेगा 725, कंसिडरिंग एक्स के मार्क पी से ज्यादा है, दोनों का टोटल कितना है 725। वी और क्यू के मार्क्स का डिफरेंस कितना है 50, अगर वी के 300 हैं तो क्यू के कितने हो सकते हैं 250 हो सकते हैं, ठीक है। आर और एस के मार्क्स का डिफरेंस कितना है 25, यहाँ से 25 का डिफरेंस लेके देखती हूँ 375, एस यहाँ पे आ जाएगा, क्लियर। और देखो अगर एस के मार्क्स 375 आ गए तो पी के हमारे कितने मार्क्स आ जाएँगे 350, पी के मार्क्स कितने आए 350, वी के हैं 300, क्यू के हैं 250, पी के कितने हैं 350, मतलब पी का रैंक ऊपर आएगा, पी के आ गए 350, वी के आ गए 300 और क्यू के आ गए कितने 250। 250 से नीचे किसी का नहीं है, तो हमारा ये वाला जो पूरा अरेंजमेंट है ये एकदम सही बन रहा है, एकदम परफेक्ट बन रहा है। आप इसको एक बार देख लीजिए आराम से, कंडीशंस हमने सारी की सारी, अ, चेक करके देख ली है। This is the perfect match and यहीं पे हम लोग अपना सेशन एंड करेंगे। This is the final question of the ranking, mains level question या हाई क्वेश्चन बोलो, लेकिन चला उसी तरीके से। पजल की फॉर्मेट में भी देख सकते थे या फिर, अ, जैसे अपने नॉर्मल पजल्स करते हैं उस फॉर्मेट में भी देख सकते हो, रैंकिंग के फॉर्मेट में भी देख सकते हो। This is all for today. अब मैं बता देती हूँ आपको PDF Course के बारे में, प्लस ये वाले जो क्वेश्चंस हैं ये आप खुद से करोगे, स्क्रीनशॉट ले लो आप एक बार इसका, आपको करना ही है खुद से है, मुझे कमेंट, अ, सेक्शन में आप आंसर्स बताओगे। अब देखो ये PDF Course है हमारा, जहाँ से आप प्रैक्टिस करोगे अपने क्वेश्चंस को। एंड uh, खास बात क्या है, 9000 प्लस क्वेश्चंस हैं pre as well as mains के, इंग्लिश और हिंदी दोनों में, Prelims और, uh, Mains दोनों लेवल के। क्लियर? हिंदी वाले बच्चों को दिक्कत नहीं आएगी, सारे के सारे सेक्शंस इंक्लूडेड हैं। ऑल्सो यहाँ पे ये PDF course का जो पैकेज है, अगर Annual Mock Test सब्सक्राइबर हो तो 450 का पड़ेगा और non Annual Mock Test subscriber हो तो 500 का पड़ेगा। अब Annual Mock Test क्या है? This is our Annual Mock Test package, 500 rupees का है, वैलिडिटी इसकी 1 ईयर है। अगर आज आप, आज आप आज खरीद लोगे तो आज से एक साल बाद तक आपके मॉक्स ये वैलिड रहेंगे। सारे के सारे मॉक्स फुल लेंथ, सेक्शनल और, अ, स्पीड बूस्टर्स हम लोग लेके आते हैं, जी, जी ए के मॉक टेस्ट लेके आते हैं, वो सब इसमें ऑलरेडी इंक्लूड होते चले जाएंगे। जो भी एग्जामिनेशंस आएंगे आपको अलग से कुछ नहीं खरीदना पड़ेगा। So this is all about. आप वेबसाइट पे भी कर सकते हो, एप्लीकेशन पे भी एक्सेस कर सकते हो, दोनों लैंग्वेजेस में है। All in one mock test जो है पीडीएफ, पीडीएफ के साइमल्टेनियसली चल रहा है, जो 60 डेज PDF सीरीज हमारी है उसके साइमल्टेनियस है। अगर आपने Annual Mock Test package लिया है तो फ्री है, नहीं तो आपको इसको अलग से खरीदना पड़ेगा। ऑल्सो यहाँ पे आपको हर एक एग्जाम के PO Clerk Mains level के, PO और Clerk के प्री और Mains level के 15 सेट्स मिलेंगे यहाँ पे, जो आपको अपने PDF सीरीज के साथ साथ में करने हैं। This is about our contact. अगर आपको टेक्निकल इशू है तो आप यहाँ पे मेल करोगे, और अगर आपको मेरे से कोई क्वेरी पूछनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करोगे। This is my Instagram handle. ये हमारे अदर प्लेटफॉर्म्स हैं, आप इस पर भी हमें ज्वाइन कर लेना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लेना एंड बेल आइकन को दबा देना, एंड बाकी सब आपको पता ही है। सो मिलते हैं हम लोग अब नेक्स्ट सेशन में। Till then stay tuned, good luck, stay happy, stay blessed and keep smiling.